आज हम बात करने जा रहे हैं इरान पर हुए इसराइल के अटैक की और उस अटैक के बाद अमेरिका की तरफ से दी गई इरान को हिदायत की बस बहुत हुआ जो हो गया सो हो गया और अब अमरिका ये कह रहा है कि बदला पूरा हो गया अब जो हुआ सो भूल जाओ शांती स्थापित करो ये किसे कह रहा है इरान को कह रहा है क्यों कह रहा है दरसल इसराइल ने कल तावर तोड हवाई हमले किये और इरान के कई ठिकानों को नस्तो नाबूत करने का धावा किया इसके बाद Benjamin Netanyahu की तरफ से ये कहा गया कि हमने जो target set रखे थे वो सारे target हमने achieve कर लिए लेकिन दूसरी तरफ इरान के सुप्रीम खामने जो है उनकी तरफ से ये कहा जा रहा है कि हम ये जानते हैं कि इसराइल जो बता रहा है वो कुछ ज्यादा बढ़ा चड़ा कर बता रहा है इससा समझना जरूरी है और समझाना भी जरूरी है एक प्रकार से उन्होंने अपने ही अधिकारियों को ये कहा है कि इससे समझाना जरूरी है अपनी भाशा में अपने देश हिद का ध्यान रखते हुए हमारे युवाओं की शक्ती को पहचानना जरूरी है और उसे समझाना जरूरी है इसराइल को दरसल इसराइल की तरफ से एक आपरेशन लाँच किया गया था क्यों लाँच किया गया था ये आपको मालूम है कि बीती एक अक्टूबर को एरान की तरफ से इसराइल के ओपर तेल अवीब के ओपर लगातार अटैक किये गए थे करीब 160 से ज्यादा मिसाईलें उसके ओपर दागी गई थी और उसके बाद ये दावा किया था कि बहां भारी नुकसान हुआ इसराइल ने इससे इंधार किया था लेकिन अमेरिका ने बताया था कि खास तोर पर उन जगहों को निशाना बनाया किया इरान के तरफ से जहां पर फाइटर जेट्स इसराइल के रखे थे और उनको भी काफी नुकसान हुआ इसके बाद इस्राइल की तरफ से बेंजमिन नितन्याहू की तरफ से ये कहा गया था कि हम इसका बदला लेंगे, जगा भी हमारी होगी, समय भी हमारा होगा और क्या टार्गेट करना है ये भी हम तैक करेंगे तो ये सब कुछ तो हो गया, लेकिन कुछ बयानों की बात करेंगे, उससे पहले आरोपों की बात कर लेते हैं आरोप किस की तरफ से लगाया गया, इरान की तरफ से ये आरोप लगाया गया, कि जो हमला हुआ, और सौ फाइटर जेट्स से इसराइल ने जो अटैक किया, वो उन फाइटर जेट्स ने एराग के हवाई क्षेतर का सहरा लिया, या उसका इस्तमाल किया, यानि कि उसके एर space का استعمal किया यह एरान की तरफ से आरोप लगाया गया और यह भी आरोप लगाया गया कि इसśliityr में अमेरीकी सेना तैनाथ है अमेरीका जो है उसका एक प्रकार से अमेरीकी सेना जो है बहां पर постоянно चुणार्म है और यहां तैनाथ ही है लेकिन अमेरिका की तरफ से कहा गया कि हमको तो ये कुछ मालूम नहीं था हमको ये मालूम था कि हमला होगा हमला किया जाएगा इस बात की जानकारी हमको थी लेकिन हम इसमें किसी भी रूप से शामिल नहीं थे ये अमेरिका की तरफ से कहा गया लेकिन हैरानी के बात ये है कि इस मामले में इसराइल के तरफ से कोई सफाई कोई बयान नहीं आया कि उसने एराक के एर स्पेस का इस्तमाल किया या नहीं किया इराक की तरफ से भी आधिकारिक रूप से तो कुछ बाते सामने नहीं आई इस मामले को लेकर लेकिन एराक के एक नेता ने जरूर कहा कि अगर ऐसा है तो इस पूरे मामले की जाच होनी चाहिए ये बाते सामने आए अब बयानों की बात कर लेते हैं ये तो आरोपों की बात हो गई लेकिन बयानों में क्या कुछ सामने आया बयानों में ये सामने आया कि अमेरिका एक तरफ समझाने की कोशिश कर रहा है किसको इरान को और ये कह रहा है कि अगर आप हमला करते हैं तो उसके नतीजे गंभीर होंगे इस बार तो अमेरिका इसमें साथ नहीं था लेकिन अगर आगे ऐसा होगा तो अमेरिका भी उसी तरीके से जवाब देगा अमेरिका ने ये भी कहा कि हम गाजा हो या लेबनान वहाँ पर शान्ती या सीज फायर इस्थाफित हो सके इसके लिए हम लगातार कोशिश करने में लगे हुए हैं दूसरी तरफ यही बात जो है इरान की तरफ से भी सामने आई यानि कि रिटेलियेट करना या जवाब देना उससे ज्यादा एहम इरान किस बात को बता रहा है एरान बता रहा है कि इस से ज्यादा एहम यह है कि गाजा में शांती होना चाहिए लबनान में शांती होना चाहिए वहाँ पर सीज फायर होना चाहिए लेकिन अमरिका कह रहा है कि लिबनान और गाजा में सीस पायर तो होना चाहिए लेकिन जो इसराइली बंधग बनाए गए हैं उनको भी छोड़ा जाना चाहिए तो क्या दोनों की तरफ से बात तो एक ही सामने आ रही है लेकिन तीसरी तरफ इसराइल की तरफ से क्या किया जा रहा है इसराइल अभी भी लगातार एक तो हमला उसने इरान पर कल किया लेकिन इसके पहले लगाता रोज़ाना के तौर पर इजराइल लेबनान पर अटेक कर आए और वहाँ पर हिजबुला के ठिकानों को निशाना बना रहा है सबसे बड़ी बात ये है कि हिजबुला के लड़ाके अब भी वहाँ पर मौजूद है हलाकि ये भी बात है कि हिजबुला के टॉप कमांडर्स जो हैं उनको धेर कर दिया गया है नसरेल्ला की मौत के बाद ही इरान ने इसराइल के ऊपर हमला बोला था एक अक्टूबर का ये दिन था इसके पहले अपरेल में भी इरान की तरफ से इसराइल पर अटेक किया गया था लेकिन अगर हिजबुला के कमांडर्स की बात की जाए तो उनकी मौत के बावजूद भी हिजबुला के लड़ाके वहाँ पर नकिवल तैनात हैं बलकि उनके पास बड़ी संख्या में मिसाइले भी मौजूद हैं और इनहीं मिसाइलों से वो लगातार इसराइल के उपर अटेक कर रहा है इसमें कुछ कत्यूशा रॉकेट्स भी मौजूद हैं और और भी कई रॉकेट्स हिजबुला के आप पास अभी भी मौजूद हैं जो की काफी दूर तक वार करने की ताकत रखते हैं और तो और अगर आगे स्थित्या बिगड़ती हैं और अगर इसराइल कहीं भी सीजबुला के लिए राजी नहीं होता और वो कहता है की हम लगातार अटेक करेंगे क्योंकि सीरिया पर भी अटेक कीए खास तोर पर बात ये भी है कि इसराइल का ये कहना है कि सीरिया से पूरी मदद हिजबुला को लिबनान में पहुँचाए जाती है और इसलिए सीरिया पर भी खास तोर पर सप्लाइ लाइन को तोड़ने के लिए वहां पर अटैक किये गए इसराइल के दोरा लेकिन अब प्लानिंग ये बताई जा रही है कि हजबुला और उसके साथ-साथ क्योंकि की हामने ये कह चुके हैं कि हमारे लड़कों की ताकत हमारे युवाओं की ताकत इसराइल को बताना ज़रूरी है तो ऐसे में ये कहा जा रहा है कि एक तरफ हिजबुला दूसरी तरफ एरान एक साथ रॉकेटों की या मिसाइलों की बोचार इसराइल पर कर सकते हैं और ऐसे में इसराइल का आइरन डोम जो है वो क्या काम कर पाएगा ये एक बड़ा सवाल है क्योंकि प्लानिंग तो ये है कि एक साथ मतलब कुछ मिंटों के भीतर हजारों रॉकेट्स जो हैं वो इसराइल के उपर दाख दिये जाएं ऐसे में आइरन डोम क्या उसको बचा पाएगा क्योंकि कुल मिलाकर आइरन डोम का काम ये होता है कि एक मिसाईल उधर से चुटी आईरन डोम ने उसको ट्रैक किया और एक दूसरी मिसाईल यहां से छोड़ी और उसको हवा में ही मार कि रहाया लेकिन जब इतनी बड़ी संख्या में मिसाईल ये छोड़ी जाएंगी तो क्या ये आइरन डोम काम कर पाएँगे सबसे बड़ी बात ये है कि जो हमला इसराइल की तरफ से एरान के उपर किया गया था उस हमले में सबसे पहले टार्गेट किया किया गया सीरिया में मौझूद रेडार जहां पर लगे हुए हैं वहां पर इसके अलावा एरा के रडार सिस्टम को टार्गेट किया गया ताकि वो लड़ा को विमान, क्योंकि 100 के करीब लड़ा को विमान जो हे, वो हवा में उतार दिये गए थे और उसके द्वारा यह हमला किया गया, हवाई हमला यह था तो ऐसे में radar system को नष्ट करतेंने से वो radar जो है टेटा संग्रहत नहीं कर पाएंगे और जानकारी नहीं मिल पाएगी यानि की जवाबी कर भाई नहीं हो पाए उसके बाद उन जगहों को निशाना बनाया गया जहां पर रॉकिट्स तयार होते हैं मिसाईले तयार होती है उन जगहों को निशाना बनाया गया इरान में तो ऐसे में इसराइल की तरफ से यह कोशिश है कि किसी भी तरीके से कमर तोड़ी जाए क्योंकि ये वाड जो चल रहा है, सबसे बड़ी बात ये है, कि जो जंग चल रही है, या रुक रुक कर एक दूसरे के उपर हमला जो बोला जा रहा है, वो मिसाइलों से ही ज्यादा हो रहा है, हवा से ही ये सब कुछ खेल चल रहा है। हम इराक में मौझूद जो मिलिशिया हैं, उनसे लड़ाई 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 हैं, हम हूती से लड़ाई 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 हैं, हम सीरिया में जो मौझूद गुठ हैं, उनसे भी लड़ाई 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 हैं। महिला फाइटर्ड पाइलेट्स जो हैं उन्होंने इस हमले को अंचान दिया है और सबसे बड़ी बात यह है कि इस ओपरेशन का नाम जो रखा गया वो नाम उसका जिक्र करना यहां पर बहुत जरूरी है और इस ओपरेशन का नाम रखा गया था नसीहत वाला ओपरेशन यान Days of Repentance याने की पच्चतावे का दिन पच्चतावा किसके लिए पच्चतावा इरान के लिए कि उसने जो हमला किया था उसके बाद यह उसके लिए पच्चतावे का दिन है तो क्या आने वाले वक्त में जब अमेरिका यह कह रहा है कि बस बहुत हुआ अब बदला पूरा चांती करो वरना फिर आपको इसके अंजाम भूगतने पड़ेंगे हम नहीं चाहते कि इरान में और हमले हूँ तो ये एक प्रकार से चेतावनी भी है एक प्रकार से समझाईश भी है लेकिन अमेरिका के तरफ से ये भी कहा गया है कि अगर आगे ऐसा हुआ तो हम साथ आ ज खड़े हूंगे और ऐसे में ये युद्ध और बड़ा हो सकता है और इसका विस्तार बड़ा हो सकता है लेकिन कोई नहीं चाहता कि इसका विस्तार बड़ा हो बलकि सीज़ फायर की बात हो रही है लेकिन इसराइल ने इस पर अभी कुछ भी नहीं बूला है तो देखना हो आने वाले दिनों में कि मिडी लीस्ट में क्या शांती चाती है या फिर एक बार फिर से अपना बतला लेगा